साउथ Delhi के भाटी माइंस की हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहाँ पर एक सरफिरा एक गाड़ी का शीशा तोड़ता हुआ नजर आ रहा है। आखिरकार इसने शीशा गाड़ी का क्यों तोड़ा, ये समझ में नहीं आ रहा। तस्वीरें साउथ Delhi के भाटी माइंस इलाके की हैं, जहाँ पर एक रात में एक शख्स देख सकते हैं आप कि सूट बूट में पहुँचता है और उसके बाद यहाँ पर पत्थर उठाकर एक गाड़ी का शीशा तोड़ देता है। हालाँकि इस शख्स ने गाड़ी का शीशा क्यों तोड़ा अभी तक ये साफ नहीं हो पाया, लेकिन इसकी शिकायत जो है DelhiPolice को दे दी गई है। जी हाँ, फतेहपुर बेरी के संजय कॉलोनी थाने में इसकी शिकायत दी गई, लेकिन बावजूद उसके इस शिकायत पर पुलिस ने अभी तक कोई अमल नहीं किया है। शिकायत तो दर्ज कर ली गई है, लेकिन अभी तक इस आरोपी को गिरफ्तार पुलिस नहीं कर पाई है कि आखिरकार ये शख्स कौन है जिसने इस गाड़ी का शीशा तोड़ा। फिलहाल गाड़ी मालिक मनोज कुमार ने बताया कि उनकी गाड़ी लगातार उनके घर के बाहर ही खड़ी होती है और ये कई बार हो चुका है। पिछली तीसरी बार ये घटना ऐसी है कि जब इनकी गाड़ी का शीशा तोड़ा गया। आखिरकार ये शख्स कौन है जो कि इनकी गाड़ी का शीशा तोड़ता है, ये साफ नहीं हो पाया। रात के अंधेरे में ये शख्स वहां पर पहुंचता है और पत्थर उठाकर गाड़ी का शीशा तोड़ देता है। हालांकि इस सरफिरे की पूरी करतूत जो है सीसीटीवी में कैद हो गई, लेकिन ये शीशा गाड़ी का क्यों तोड़ा गया ये अभी तक साफ नहीं हो पाया। जिस तरीके से कार मालिक मनोज कुमार ने बताया कि वो रोजाना की तरह अपनी गाड़ी को खड़ा कर कर अपने घर चले गए, लेकिन जब वो सुबह उठे तो उन्होंने देखा कि उनकी गाड़ी का शीशा टूटा हुआ है और उसके बाद फिर उन्होंने पास के लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज देखा तो वो चौंक गए। एक लड़का सूट बूट में आता है और वहां पर पास में पड़े पत्थर को उठाकर गाड़ी का शीशा तोड़ देता है और इसके बाद फिर मनोज ने संजय कॉलोनी चौकी को इसकी पूरी सूचना दी और लिखित में शिकायत दी और पुलिस ने शिकायत तो रिसीव कर ली, लेकिन अभी तक आरोपी तक नहीं पहुंच पाई। आखिरकार आरोपी कौन है ये DelhiPolice को पता लगाना पड़ेगा।
मनोज कुमार है। घर के बाहर हमारी मारुति वैन खड़ी थी, जिसका रात में किसी ने शीशा तोड़ दिया है। ये मुझे नहीं पता किसने तोड़ा है, जिसकी शिकायत मैंने पुलिस में दे दी है। और ये मेरे गाड़ी का शीशा तीसरी बार तोड़ा गया है, जबकि सामने घर के सीसीटीवी कैमरा भी लगा हुआ, इसके बाद भी ऐसा हुआ। मुझे ऐसा लगता है कि किसी ने जानबूझकर ऐसा किया है, जो कि किसी की सोची समझी साजिश हो सकती है।